भाई नमस्कार दोस्तों, भारत और नेपाल के बीच में जो मुकाबला हुआ था हाल ही में, उसमें भारत ने मैच जीता तो था, लेकिन अंपायरिंग को लेकर बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। और ये मैंने अपनी पिछली वीडियो में देखा कि बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि बहुत गलत अंपायरिंग हुई है, जिसमें रजत ने लिखा कि नेपाल हारा नहीं, उसे हराया गया है और ये अंपायर के गलत निर्णय की वजह से हुआ है। आप भी देखिए इसको। सूर्या ने कमेंट किया कि this umpire was sold out. और ऐसे ही एसएल ने भी ये कमेंट लिखा कि अंपायर की दो गलत निर्णय की वजह से हारा है नेपाल, नहीं तो इंडिया को धोबी पछाड़ कर देता नेपाल, जय नेपाल। वहीं यूएसए भी लिखते हैं कि आज नेपाल ने जीतना था क्योंकि सोमपाल कामी का जो बॉल 100% जमीन में छुआ था, यानी कि वो कैच की बात कर रहे हैं कि वो जमीन में छुआ था। तो यहाँ पर बीपी ने लिखा कि umpire did not give a crystal clear LBW of Jaiswal, तो जायसवाल का एलबीडब्ल्यू नहीं दिया गया जो कि क्लियर था, उनका कहना है। और further more he also given wrong decision जो कि आउट दिया कुशल भुर्तेल का। साथ ही साथ उन्होंने लिखा कि इंडियन ब्राइब्ड अंपायर है, कि इंडिया ने घूस दी भाई इस अंपायर को। और इसके अलावा ब्ला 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 बहुत सारी चीजें लिखी है। तो साथ में यहाँ पर तिलक लिखते हैं एज अ भारतीय जनता I fully support Nepal team, well played guys. तो यहाँ पर सपोर्ट भी देखने को मिला बहुत सारा, जो कि इंडियन लोगों ने काफी ज्यादा दिखाया कि बहुत जबरदस्त खेला नेपाल ने। तो ऐसे ही सारे इश्यूज हैं जो कि रिपीट किए गए हैं और यही सारे इश्यूज हैं। और चलिए हम लोग इसको पूरी क्रिस्टल क्लियर वीडियो के फॉर्म में देखते हैं, साथ ही साथ पूरे प्रूफ के साथ देखते हैं कि क्या लोग कह रहे हैं वो सही है, अंपायर के क्या बहुत सारे रॉन्ग डिसीजन थे। चलिए देखते हैं।
सबसे पहला इशूज देखेंगे जो कि था एलबीडब्ल्यू आउट का, जायसवाल का, उसी का वीडियो है। तो ये आउट लग रहा है, फर्स्ट नज़र में तो आउट लग रहा है, कड़ी अपील भी हुई है इसकी। जी हाँ, यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो बॉल सेंटर में लग रही है लगभग, एक अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं एक एरो से। तो यहाँ से देखें तो जी हाँ, ये बिल्कुल सेंटर में जाती हुई बॉल लग रही है, centre middle of the stump. तो अंपायर ने इसको आउट क्यों नहीं दिया? लेकिन बॉल सेंटर में जा रही है, लेकिन बॉल मूवमेंट किधर को कर रही है ये भी पता लगाना ज़रूरी है, क्योंकि टिप खाने के बाद बॉल मूव किधर कर रही है, बॉल की हरकत भी होती है, बॉल टर्न किधर कर रही है वो भी एक बार देखना है, वो भी एक बार क्लियर करते हैं हम लोग। आगे वीडियो देखते हैं कि बॉल टर्न किधर हो रही, पॉसिबिलिटी क्या है कि बॉल किधर मूव करेगी, राइट साइड में जाएगी या लेफ्ट में, या फिर सेंटर पे ही जा रही है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो बॉल कुछ यहाँ पर पिच हो रही है, यानी कि जो टिप खा रही है यहाँ पे बॉल कहीं खा रही है, वो आउट ऑफ एंगल जा रहा है, कैमरे में नहीं आ रहा है कि कहाँ पर टिप खाई है बॉल। बट बहुत माइन्यूट सेकंड के लिए यहाँ पर बॉल नीचे जाती है तो पता चल रहा है कि बॉल टिप यहीं पे खा रही है। और आप लोग भी देखोगे यहाँ से निकलती है बॉल, बस यहीं पे टिप खा के निकलती है। थोड़ा सा बैक करते हैं वीडियो को। तो यही वो पोर्शन है यहाँ पर मैंने लगा रखा है, एक ग्रीन सी बॉल लगाई है यहाँ पर, जिसे आप लोग को दिखता रहे। और यहाँ पे मैंने एक साइन भी लगाई है। तो यहाँ कहीं बॉल टिप खा रही है, आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे टिप खा के निकलती है। तो ठीक है, यहाँ पर टिप खाई बॉल और यहीं से निकली।
तो अब हमको ये लोकेशन पता चल गई कि इसके आसपास कहीं पे बॉल टिप खाई है। ये हम लोग फ्रेम में सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो स्ट्रेट लाइन होगी बॉल की ये होगी, जो हमारा पॉइंट है उससे राइट साइड को मूव करिए बॉल, राइट साइड को टर्न हुई है मतलब कि, तो राइट साइड को टर्न एक हमको देखने को मिला है बॉल में, और ये बॉल इधर को ही जा रही है, राइट साइड को ही मूव करेगी। थोड़ी जो भी मूवमेंट है, लेकिन बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं, बहुत हल्का सा मूवमेंट देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल एक्यूरेसी नहीं आ पाएगी। बट यहाँ पर जो राइट साइड में हल्का सा मूवमेंट देखने को मिल रहा है टिप के बाद। लेकिन फिर भी जब हम लोग देख रहे हैं जब पैड से टकरा रही है बॉल, तब भी मिडिल ऑफ the stump दिख रही है, तो ये आउट लग रहा है क्योंकि बॉल में इतना मूवमेंट नहीं दिख रहा है हमको, और थोड़ा सा मूवमेंट है, काफ़ी बड़ी अपील की गई, लेकिन फिर भी अंपायर सहमति नहीं हुए। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हो सकती है जिसकी वजह से मुझे लगता है अंपायर ने नॉट आउट दिया है, उसका रीज़न ये हो सकता है कि अंपायर को यहाँ पर स्टंप्स नहीं दिख रहे होंगे। देखो ये स्टंप्स जो हम लोग को दिख रहे हैं यहाँ पर, अगर हम देखें ये वाले जो स्टंप्स दिख रहे हैं, तो हम लोग ऊपर बैठे हैं क्योंकि कैमरा एंगल ऊपर ही होता है, बेसिकली कैमरा तो ऊपर है जहाँ से हम लोग देख रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो जायसवाल है उसने पूरी बॉडी से पूरा स्टंप घेर रखा हुआ है, और अंपायर अगर पीछे खड़ा होगा और पीछे से देख रहा होगा तो उसको पूरा जायसवाल दिख रहा होगा, उसको स्टंप नहीं दिख रहे होंगे। हंड्रेड परसेंट है कि उसको स्टंप नहीं दिख रहे हैं। और ये हमको कैमरे में दिख रहे हैं सिर्फ, जो इतना हमको दिख रहा है पोर्शन, ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है ये हम लोग को कैमरे के हाइट की वजह से दिख रहा है क्योंकि कैमरा ऊपर एलिवेटेड पोर्शन पर रखा हुआ है। लेकिन यहाँ पर अंपायर थर्ड अंपायर का प्रयोग कर सकता था, क्योंकि अगर उसको स्टंप नहीं दिख रहा है तब भी ये गलत डिसीजन है। थर्ड अंपायर को अगर रेफर कर देता तो शायद ये आउट हो जाता बेसिकली। तो जिस हिसाब से मूवमेंट लग रहा है, मुझे भी लग रहा है कि यहाँ पर ये इस वाले स्टंप को हिट करती यहाँ पर जाके, क्योंकि हल्का सा टिप के बाद मूवमेंट हमको देखने को मिला। लेकिन ये कहा नहीं जा सकता जब तक कि एक्चुअल में इसको प्रिडिक्ट नहीं किया जाए सॉफ्टवेयर्स के ज़रिए। तो ये हम लोग का जो सेटअप है ये थोड़ा सा नकली सा है, लेकिन यहाँ पर सॉफ्टवेयर की मदद से जो अगर प्रिडिक्शन होता तो क्लियरली पता चल जाता कि बॉल किधर जा रही है। तो यहाँ पर मुझे 98% चांसेस लग रहे हैं कि ये आउट हो सकता है, और 2% चांसेस है कि आउट नहीं है, क्योंकि बॉल वैसे ही मिडल ऑफ the stump है, लेकिन बॉल में एक जो मूवमेंट है वो हमको इस तरफ को देखने को मिल रहा है। बट फिर भी बॉल थोड़ा भी मूव करती तो एक्चुअल में बॉल यहाँ पर है तो मूव करके यहीं पर कहीं जाती, तो ये आउट हो सकता था, जिसे अंपायर ने नहीं दिया। अंपायर शायद अफगानिस्तान, श्रीलंका और पाकिस्तान के थे। तो पहला वाला जो डिसीजन है वो गलत है मुझे लग रहा है, और यहाँ पर ये आउट का चांसेस था। तो यहाँ पर अगर जायसवाल आउट हो जाते तो उस समय जायसवाल 72 रन पे थे और वो इतने रन नहीं बना पाते, उन्होंने सेंचुरी बनाई तो स्कोर बोर्ड थोड़ा छोटा होता, साथ ही साथ इंडिया थोड़ा प्रेशर में भी होता क्योंकि वहाँ पर एक विकेट गिर चुका होता, तो इतने सारे रन जो 202 रन बने वो नहीं बनते, टारगेट थोड़ा छोटा होता नेपाल के लिए, तो नेपाल के लिए भी थोड़ा ईजी होता, तो यहाँ पर जीतने के चांसेस भी नेपाल के बढ़ सकते थे। तो हाँ, ये बात सही है कि यहाँ पर अगर जायसवाल आउट होते तो डेफिनेट सी बात है एक चांस ज़रूर बिल्डअप होता जो कि नेपाल को जीतने में मदद करता। तो चलिए देखते हैं अब सेकंड कंट्रोवर्शियल डिसीजन जो कि अंपायर ने दिया, जो कि था कुशल भुर्तेल का। तो ये दूसरा कंट्रोवर्शियल डिसीजन है जो कि कुशल Bhurtel का है और ये कैच किया भावेश खान ने।
Oh, it's gone. It's gone, and that's a big moment for Sai Kishore.
It's wicket number one for this man who's made his debut.
अगर छूटा होता तो मुझे टोटली ग्रिप में, यहाँ पर लोगों को प्रॉब्लम लग रही है कि यहाँ पर ये बॉल छूट गई है, जिसकी वजह से ये कैच आउट नहीं है। चलो इसको थोड़ा सा और देखते हैं एंगल से, थोड़ा सा पास से। ये बॉल आई, ये हाथ में दोनों हाथों से कैच किया गया, बिल्कुल पूरी ग्रिप में थी बॉल, हाथ में पूरी ग्रिप में है। फिर खुद को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर डाइव लगाई, तब भी पूरी ग्रिप में है, कहीं बॉल छूटी नहीं। डाइव लगाते वक्त एक हाथ छोड़ दिया क्योंकि यहाँ पर गिर जाते नहीं तो मुंह के बल, और एक हाथ से बॉल फिर भी ग्रिप में है। तो मुझे यहाँ पर छूटा तो नहीं दिखा। कुशल भुर्तेल का ये आउट जिसको लेकर लोग कह रहे हैं, लेकिन लोगों का कहना कि ये टच हो रही है ग्राउंड में, बट इससे मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम होती है। लेकिन उंगलियां भी नीचे दोनों दिख रही हैं, बॉल एक्चुअल में पूरी ग्रिप में दिख रही है। अगर ये थोड़ी सी ग्रिप से बाहर दिखती तो मुझे लगता है कि ये प्रॉब्लम है, बट जो बॉल है वो पूरी उंगलियों की ग्रिप में लग रही है। तो दो उंगलियां नीचे तो हैं ही, दो ऊपर दिख रही हैं तो दो नीचे होंगी, डेफिनेट सी बात है। अंगूठा तो है ही और बॉल पूरी तरीके से हाथ की ग्रिप में है। अब ये ग्राउंड से ग्रास का कनेक्शन है, इसको पता नहीं आउट दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा, I am not sure about it, but जो मैंने देखा है तो इसको फेयर कैच मानते हैं मुझे लगता है। और रूल्स तो यही कहते हैं कि भाई आप कैच लेते हो पूरी तरीके से ग्रिप में अगर, तो इट्स अ कैच, क्योंकि मुझे बॉल कहीं हाथ से छूटी हुई नहीं दिखी है, पूरी ग्रिप में पूरी टाइम पर बॉल दिखी है। जब स्टार्ट में उन्होंने कैच लिया तब भी दोनों हाथों से कैच ले रखा था, दोनों हाथों में बॉल थी। एंड जब डाइव किया तब भी एक हाथ छोड़ा और दूसरे हाथ में टोटली ग्रिप में बॉल दिख रही है, और इससे पास शायद नहीं देख सकते हैं। और मुझे लगता है अंपायर को थर्ड अंपायर को देना चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाता, क्योंकि अंपायर को भी इतनी दूर से ये चीज़ तो नहीं दिख रही होगी जो यहाँ पर दिख रही है। और मैंने कुछ ऐसे ही फुटेज निकाले हैं जिसमें यहाँ पर आप लोग देखो, जैसे कि ये एक कैच लिया गया जिसको आउट दिया गया, थोड़ा सा वैसा ही कैच मैंने लगाया ढूंढ के। तो यहाँ पर एक डाइव मारते हुए यहाँ पर आए और इन्होंने कैच लिया, कैच इसको आउट दिया गया, हाथ में टोटली ग्रिप थी बॉल, क्योंकि हाथ में ग्रिप थी उसके बाद उन्होंने उठाया, कोई मतलब नहीं, इसीलिए ये कैच आउट हुआ। और ऐसा ही यहाँ पर हार्दिक पांड्या का भी एक कैच ये देखने को मिला था, यहाँ पर आया दौड़ते हुए और इसको कैच किया। तो ये बिल्कुल ये वाला कैच भी आप देखिए, ये बिल्कुल पकड़ा इन्होंने डाइव मार के, एक हाथ में बॉल थी और ग्राउंड से वैसा टच तो होता ही है, जो एक घिसड़ने वाला होता है वो तो टच होता ही है मुझे लगता है। इस वाले कैच में भी हमने देखा कि यहाँ पर जब इन्होंने कैच लिया जिसको आउट करार दिया गया, फेयर इनफ है, क्योंकि यहाँ पर अब, अब इन कैचेस को देखने के बाद इस कैच को देखोगे अगर, टोटली ग्रिप में दोनों हाथों में ही बॉल है।
लेकिन जो सबसे पहला वाला डिसीजन था जायसवाल का, एलबीडब्ल्यू का, वो मुझे लग रहा है कि गलत है, वो शायद स्टंप्स पर ही बॉल जा रही थी। और इस पर कमेंटेटर ने भी बोला वहाँ पर कि अगर डीआरएस होता तो ये डेफिनेटली आउट थे। लेकिन जो वो कैच वाला, लेकिन वो जो कुशल भुर्तेल का कैच वाला डिसीजन है वो भी मुझे ठीक लग रहा है, क्योंकि वैसा ही कैच हमने बहुत सारे देखे हैं, क्योंकि उंगलियां पूरी बॉल की ग्रिप में। फेयर कैचेस में बस यही है कि आपकी ग्रिप जो है ना वो लूज़ होके अगर बॉल नीचे गिरती तो उसको ड्रॉप कैच मान, मानते हैं, और अगर आपके टोटली ग्रिप में है, पूरे टाइम तक डाइव लगाओ आप चाहे जो कुछ करो, तो उसको कैच माना जाता है। तो इसीलिए मुझे लगता है अंपायर ने वहाँ डेफिनेटली सोचा नहीं। तो ये थी मेरी राय अंपायर के इन कॉन्ट्रोवर्शियल डिसीजन को लेकर। आपकी राय हो सकता है कि अलग हो, और अगर आप मुझसे थोड़ा भी डिफर करते हैं तो अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और शायद आप लोग को कुछ दिख रहा हो इस वीडियो में जो मुझे नहीं दिखा है, तो प्लीज़ अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसी और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NI news with Shivam.